Hi friends, welcome back to Education India. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं दिल्ली विधानसभा चुनाव के महासर्वे के बारे में, जो कि फलौदी के सट्टा बाजार ने दिल्ली के हर शहर और गांव में यात्रा करने के बाद जारी किया और उसके बाद महा ओपिनियन पोल भी हमारे सामने पेश कर दिया है, जिससे दिल्ली के हर नेता में, हर पार्टी में खलबली मची है और दिल्ली के मंत्रियों की रातों की नींदें भी उड़ी है। तो अभी हम आपको दिल्ली विधानसभा चुनाव का महा ओपिनियन पोल फलौदी के सट्टा बाजार के अनुसार बताएंगे, जो कि हिंदुस्तान का ही नहीं बल्कि एशिया का सबसे बड़ा सट्टा बाजार है और ये सट्टा बाजार हर बार सटीक भविष्यवाणी भी करता है। तो अभी हम आपको फलौदी के सट्टा बाजार के अनुसार बताएंगे कि दिल्ली में अब की बार जनता का मूड क्या है और दिल्ली में अब की बार किस किस सरकार बनने जा रही है। तो अभी हम आपको दिल्ली चुनाव के ओपिनियन पोल की संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों, इसलिए आप इस वीडियो को देखते रहिएगा पूरा का पूरा। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आप सभी से हमारी एक छोटी सी गुजारिश भी रहेगी कि यदि आप कोई भी जानकारी आगे भी दिल्ली चुनाव की सबसे पहले देखना चाहते हो तो आप इस चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब और पास ही में आगे घंटी के निशान को भी अवश्य दबाइएगा और साथ ही दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करिएगा। तो दोस्तों चलिए अभी हम देखते हैं दिल्ली चुनाव का महा ओपिनियन पोल फलौदी सट्टा बाजार के अनुसार। तो दोस्तों, दिल्ली चुनाव को लेकर फलौदी के सट्टा बाजार ने बहुत ही बड़ा आकलन पेश कर दिया और कहा दिया है कि अब की बार जनता दिल्ली में हर पार्टी को धोखा देने जा रही है और जनता अब की बार गुलाटी मारने जा रही है दिल्ली विधानसभा चुनाव के रण में। यह आकलन किया है फलौदी के सट्टा बाजार ने और फलौदी के सट्टा बाजार की तरफ से दिल्ली की जनता पर आज का ताजा सर्वे किया गया है और उसके अनुसार दिल्ली को लेकर ओपिनियन पोल भी फलौदी के सट्टा बाजार ने जारी किया है और फलौदी के सट्टा बाजार ने कहा है कि दिल्ली विधानसभा चुनाव में अब की बार हर पार्टी को एक बहुत ही बड़ा झटका लगने जा रहा है और हर पार्टी का घमंड टूटने जा रहा है दिल्ली विधानसभा चुनाव में। यह आकलन किया है फलौदी के सट्टा बाजार ने। तो दोस्तों, किस प्रकार से दिल्ली विधानसभा चुनाव को लेकर सर्वे किया और किस प्रकार से ओपिनियन पोल जारी किया है फलौदी के सट्टा बाजार ने, चलिए देखते हैं फलौदी सट्टा बाजार की संपूर्ण रिपोर्ट दिल्ली विधानसभा चुनाव 2020 की। तो दोस्तों, दिल्ली विधानसभा चुनाव को लेकर सबसे पहले बात करते हैं यहां पर फलौदी सट्टा बाजार के आकलन के अनुसार कांग्रेस पार्टी की, जहां पर कांग्रेस के वोट शेयर को लेकर फलौदी के सट्टा बाजार ने बहुत ही रोचक आंकड़ा पेश किया और कहा है कि कांग्रेस का वोट शेयर एक बार फिर से गिरेगा और कांग्रेस का वोट शेयर एक परसेंट गिरने के साथ ही ग्यारह फीसदी पहुंचेगा, यानी बारह फीसदी से गिरकर ग्यारह प्रतिशत पहुंचेगा और कांग्रेस को वोट शेयर में एक बहुत बड़ा नुकसान देखने को मिलेगा दिल्ली विधानसभा चुनाव में। यह आकलन किया है फलौदी के सट्टा बाजार ने और फलौदी के सट्टा बाजार ने इसी के साथ ही दिल्ली के कांग्रेस पार्टी में हड़कंप मचा दिया और दिल्ली के कांग्रेस नेताओं में खलबली मचा दी और वहीं कांग्रेस के वोट को लेकर भी बड़ा आकलन किया है और कांग्रेस के सीट को लेकर भी आकलन करने के साथ ही कहा है कि अब की बार कांग्रेस को सीट ज़ीरो से यहाँ पर चार सीटें मिलेगी या फिर एक से चार सीटें मिलेगी। ये आकलन कांग्रेस पार्टी को लेकर फलौदी के सट्टा बाजार ने किया है और कांग्रेस पार्टी को लेकर फलौदी के सट्टा बाजार ने कहा है कि इस बार कांग्रेस पार्टी का खाता खुल जाएगा दिल्ली विधानसभा चुनाव के रण में। और वहीं दोस्तों दिल्ली विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस पार्टी के लिए भाव बताया जा रहा है एक रुपए पर इक्कीस रुपया फलौदी सट्टा बाजार के द्वारा, यानी यदि आप एक रुपया लगाते हैं और यदि कांग्रेस की सरकार बनती है तो आपको इक्कीस रुपया मिलेगा फलौदी सट्टा बाजार के द्वारा। ये कांग्रेस पार्टी को लेकर भाव चल रहा है फलौदी सट्टा बाजार में और इसी के साथ ही कांग्रेस पार्टी के नेताओं में तगड़ी हलचल मच चुकी है दिल्ली विधानसभा चुनाव 2020 को लेकर। और वहीं दोस्तों फलौदी सट्टा बाजार के अनुसार कांग्रेस के बाद बात करते हैं भारतीय जनता पार्टी की, यानी मोदी लहर की, जहां पर मोदी लहर के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल के आ रही है फलौदी सट्टा बाजार के द्वारा। और बताया जा रहा है सट्टा बाजार के अनुसार कि अब की बार दिल्ली विधानसभा चुनाव के रण में बीजेपी पार्टी को यानी कि मोदी लहर को एक बहुत ही बड़ा फायदा देखने को मिलेगा और मोदी लहर के नाम अब की बार बयालीस फीसदी का आंकड़ा पहुंचेगा वोट शेयर में। और वहीं दोस्तों इसी के साथ ही मोदी लहर को बड़ा लाभ हो रहा है यहाँ पर वोट शेयर में बताया जा रहा है कि उनचालीस फीसदी से बढ़कर यहाँ पर बयालीस फीसदी पर वोट शेयर पहुंचेगा और तीन फीसदी का एक बड़ा फायदा भारतीय जनता पार्टी को अपने वोट शेयर में होगा। और इसी कारण फलौदी का सट्टा बाजार कह रहा है कि इस बार भारतीय जनता पार्टी को दिल्ली के रण में उनतीस से चौंतीस सीटें मिलेगी, यानी बहुत ज्यादा सीटें मिलेगी दिल्ली चुनाव में अब की बार भारतीय जनता पार्टी को। और इसी कारण आम आदमी पार्टी को टक्कर देगी भारतीय जनता पार्टी और इसी कारण आम आदमी पार्टी के मंत्रियों की नींदें उड़ी और आम आदमी पार्टी में हलचल तेज हो चुकी है और भारतीय जनता पार्टी में खुशी की लहर दौड़ चुकी है। यहां पर भारतीय जनता पार्टी को लेकर फलौदी के सट्टा बाजार के आकलन के साथ ही और दोस्तों भारतीय जनता पार्टी के लिए यहां पर दिल्ली चुनाव को लेकर भाव चल रहा है एक रुपए पर पांच रुपया, यानी कि यदि आप एक रुपया लगाते हैं और यदि भारतीय जनता पार्टी की दिल्ली में सरकार बनती है तो आपको एक रुपए पर पांच रुपया दिया जाएगा फलौदी के सट्टा बाजार के द्वारा। यह आकलन किया जा रहा है फलौदी के सट्टा बाजार की तरफ से। और इसी के साथ ही भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल के आ रही है दिल्ली विधानसभा चुनाव को लेकर। और वहीं दोस्तों आगे बात करते हैं फलौदी के सट्टा बाजार के अनुसार आम आदमी पार्टी की, यानी कि केजरीवाल की पार्टी की, जहां पर आम आदमी पार्टी को एक तगड़ा और बड़ा झटका वोट शेयर में भी लग रहा है, जहां पर यहां पर एक बार फिर से बहुत ही बड़ा गिरावट देखने को मिल रही है वोट शेयर में और 45 से घटकर तिरालीस फीसदी पर आम आदमी पार्टी का वोट शेयर पहुंच चुका है और दो प्रतिशत का एक बहुत ही बड़ा नुकसान आम आदमी पार्टी को हो चुका है। और इसी के साथ ही आम आदमी पार्टी के मंत्रियों में हड़कंप तेज हो चुकी है, तो वहीं पूरी तरह से नेताओं में हलचल हो चुकी है आम आदमी पार्टी के। और दोस्तों आम आदमी पार्टी की सीटों को लेकर भी बहुत ही बड़ा आकलन फलौदी के सट्टा बाजार ने किया है और कहा है कि इस बार आम आदमी पार्टी मात्र सैंतीस से चालीस सीटों पर ही कब्जा जमा पाएगी, यानी सैंतीस से चालीस सीटों पर ही लुढ़केगी और बहुमत के आंकड़े को पार करने के बाद पूरी तरह से संतुष्ट होगी आम आदमी पार्टी इस बार। यह आकलन फलौदी के सट्टा बाजार ने किया और फलौदी के सट्टा बाजार ने आम आदमी पार्टी के लिए भाव रखा है एक रुपये पर साढ़े तीन रुपया, यदि यानी कि यदि आप एक रुपया लगाते और आम आदमी पार्टी की सरकार बनती है तो साढ़े तीन रुपया आपको मिलेगा। आम आदमी पार्टी पर यह बहुत बड़ा आकलन किया जा रहा है फलौदी के सट्टा बाजार की तरफ से दिल्ली विधानसभा चुनाव को लेकर आम आदमी पार्टी के लिए। और इसी के साथ ही आम आदमी पार्टी को एक बड़ा झटका दे दिया है फलौदी के सट्टा बाजार ने अपने बहुत ही बड़े आकलन में। और वहीं दोस्तों आगे बात करते हैं अन्य के वोट शेयर की, जहां पर फलौदी के सट्टा बाजार की तरफ से बताया जा रहा है कि चार फीसदी पर अन्य का वोट शेयर रहेगा और किसी प्रकार का नुकसान और फायदा नहीं देखने को मिलेगा अन्य के वोट शेयर को लेकर। यह आकलन किया जा रहा है फलौदी के सट्टा बाजार की तरफ से। और सट्टा बाजार का कहना है कि इस बार अन्य को सीट जीरो से एक मिलेगी, यानी कि खाता खोलना मुश्किल बताया जा रहा है अन्य के लिए। और भाव चला इसी कारण एक रुपये पर उनसत्तर पॉइंट सत्तर रुपया, यानी कि यहाँ पर बहुत ही ज्यादा भाव चला है अन्य के लिए। और इसी कारण अन्य की सरकार बनना मुश्किल बताया जा रहा है। और यहाँ पर अन्य को लेकर यह बहुत ही बड़ा आकलन फलौदी के सट्टा बाजार ने कर दिया है और कहा है कि यदि आप एक रुपया लगाते हैं और अन्य की सरकार दिल्ली में बनती है तो आपको उनसत्तर रुपये और सत्तर पैसे मिलेंगे हर एक रुपये पर। यह अन्य को लेकर आकलन किया जा रहा है फलौदी के सट्टा बाजार की तरफ से। और इस प्रकार से दिल्ली विधानसभा चुनाव को लेकर बहुत ही बड़ा आकलन है फलौदी सट्टा बाजार ने पेश कर दिया, जिसके अनुसार बताया जा रहा है कि अब की बार जनता हर दल को धोखा देने जा रही है और आम आदमी पार्टी को एक बहुत ही बड़ा यहाँ पर पलटाव देखने को मिलेगा अब की बार वोट शेयर में और सीटों में। यह आम आदमी पार्टी को लेकर फलौदी के सट्टा बाजार ने ओपिनियन पोल दिया है, सर्वे पोल दिया है। तो दोस्तों इस प्रकार से दिल्ली विधानसभा चुनाव का ताजा सर्वे निकल के सामने आ चुका था, जहां पर फलौदी के सट्टा बाजार ने दिल्ली के हर क्षेत्र गांव में जाकर बहुत ही बड़ा सर्वे किया और उसके बाद दिल्ली चुनाव को लेकर बहुत ही बड़ा आकलन पेश किया सत्तर सीटों का, जिससे आम आदमी पार्टी में हलचल तेज हो चुकी है। तो वहीं भारतीय जनता पार्टी के लिए खुशखबरी आई और मोदी लहर कामयाब होती हुई नजर आ रही है दिल्ली विधानसभा चुनाव के रण में। और वहीं दोस्तों जानकारी के अनुसार बता दें आपको तो अब की बार मोदी नाम के जो है नाम पर लड़ रही है चुनाव और इसी कारण जो है भारतीय जनता पार्टी को मोदी के नाम पर दिल्ली में एक बहुत ही बड़ा फायदा हो रहा है। और इसके अलावा यहाँ पर दिल्ली में मनोज तिवारी के नाम पर भी भारतीय जनता पार्टी चुनाव लड़ रही है और इसके अलावा कुछ मुद्दों पर भी चुनाव लड़ रही है और इसी कारण भारतीय जनता पार्टी का वोट शेयर लगातार बढ़ता जा रहा है और वहीं आम आदमी पार्टी का वोट शेयर लगातार घटता जा रहा है, क्योंकि आम आदमी पार्टी अरविंद केजरीवाल के नाम पर जो है अब की बार चुनाव फिर से लड़ रही है और अरविंद केजरीवाल कुछ ऐसे बयान दे रहे हैं जिससे कि पूरी तरह से जनता नाखुश होती जा रही है। और इसी कारण दिल्ली विधानसभा चुनाव में फलौदी सट्टा बाजार ये कह रहा है कि लगातार आम आदमी पार्टी का आगे भी जो है ग्राफ गिरता रहेगा वोट शेयर का और जो है बीजेपी पार्टी लीड करती नजर आएगी और बीजेपी पार्टी का पचास का आंकड़ा छूना भी तय हो सकता है यहाँ पर दिल्ली विधानसभा चुनाव के रण में वोट शेयर का ये भी आकलन किया जा रहा है फलौदी सट्टा बाजार की तरफ से। तो वहीं कांग्रेस पार्टी के लिए बताया जा रहा है कि दस फीसदी तक जा सकता है लगभग आंकड़ा वोट शेयर का, यह आकलन भी निकल के सामने आ रहा है कांग्रेस पार्टी के लिए। और अन्य के लिए बात बताई जा रही है कि जीरो सीटों पर ही अन्य लुढ़केगा, यानी किसी प्रकार के अन्य दलों को सीटें नहीं मिलेगी यहाँ पर दिल्ली विधानसभा चुनाव के रण में। यह आकलन फलौदी सट्टा बाजार का हुआ है। और इस प्रकार से दोस्तों ये संपूर्ण जानकारी थी दिल्ली विधानसभा चुनाव 2020 के ओपिनियन पोल की, सर्वे पोल की।
तो दोस्तों यदि आपको ये दिल्ली विधानसभा चुनाव की संपूर्ण जानकारी अच्छी लगी है तो दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और साथ दोस्तों अपने सभी भाइयों बहनों मित्रों के पास इस वीडियो को शेयर भी करिए ताकि उनको भी दिल्ली विधानसभा चुनाव की संपूर्ण की संपूर्ण जानकारी मिले। तो दोस्तों आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।